Hello dear students, welcome to my YouTube channel SkyGyan. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल्स ऑन Partial Differentiation. जो स्टूडेंट्स थर्ड सेमेस्टर में हैं उनका सब्जेक्ट है Applied Maths थर्ड। तो उस सब्जेक्ट में ये एक चैप्टर है Partial Differentiation, उसी में से हम आज हम कुछ एग्जाम्पल करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है, अगर आपके पास z की वैल्यू दी हुई हो x square upon a square plus y square upon b square minus one, तो हमें फाइंड करना है del z upon del x और del z upon del y, ठीक है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे? तो जब हम, हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर हम कोई चीज़ with respect to x differentiate कर रहे हैं तो जो दूसरा वेरिएबल y होगा उसको हम कांस्टेंट की तरह ट्रीट करेंगे, ठीक है। और अगर हम, अ, y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं तो जो दूसरा वेरिएबल x है उसको हम कांस्टेंट की तरह ट्रीट करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो चलिए इस इक्वेशन को हम डिफ्रेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू y, ठीक है। ये इक्वेशन है, जब हमने इसको with respect to y differentiate किया तो ये जो वेरी-, वेरिएबल है x square upon a square ये कांस्टेंट हो गया, ये भी कांस्टेंट हो गया, तो ये दोनों क्या होंगे, ज़ीरो हो जाएँगे, ठीक है। और ये बचेगा हमारे पास, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आ जाएगा टू वाई और बी स्क्वायर अपॉन नीचे ऐसे ही रहेगा, तो आंसर आ जाएगा two y divide by b square, ठीक है। सिमिलरली अब हम, हमें निकालना है del z upon del x, तो इस इक्वेशन में ये जो पोर्शन है, ये जो पोर्शन है ये हमारा कांस्टेंट हो जाएगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा, बचेगा ये वाला पोर्शन, तो ये हो जाएगा two x upon a square, ठीक है। इस तरह से हम डिफ्रेंशिएट करते हैं Partial Differentiation. दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, दिया है यहाँ पर z is equal to log x square plus y square, ठीक है। हमें निकालना है del z upon del x और del z upon del y, ठीक है। तो हमें पता है कि अगर हमें log x का डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो उसकी वैल्यू थी वन बाई एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर log x square plus y square है, तो यहाँ पर आ जाएगा one upon x square plus y square, और फिर साथ में ये जो टर्म है x square plus y square, ठीक है, x square plus y square, इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये टर्म जो होगा ये कांस्टेंट हो जाएगा, और इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी टू एक्स, तो ये आ जाएगा यहाँ पर टू एक्स, तो आंसर आ गया two x upon x square plus y square.
सिमिलरली अब अगर हम with respect to y differentiate करते हैं तो लॉग एक्स तो ये one upon x square plus y square हो जाएगा। और फिर दूसरे टर्म में क्या होगा, x square plus y square में ये टर्म कांस्टेंट हो जाएगा और इसकी वैल्यू आ जाएगी टू वाई तो ये हो जाएगा टू वाई और आंसर आ गया two y upon x square plus y square ठीक है? एक और एग्जांपल देखते हैं, यहाँ पर दिया है z is equal to a x square plus two h y two h x y plus b y square. हमें यहाँ निकालना है डबल डिफ्रेंशिएशन है, ठीक है, z का with respect to x with respect to y, ठीक है। Similarly del square z upon del x del y. तो पहले हम ये निकालेंगे, इसमें हम पहले निकालेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, ठीक है। तो हमने जब इस इक्वेशन को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया, ठीक है, तो क्या होगा, y के जितने टर्म हैं वो कांस्टेंट होंगे और वो हो जाएंगे ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर ए एक्स स्क्वायर से हमें मिल गया टू ए एक्स, ठीक है, ये आ गया, और टू एच एक्स वाई, इसमें क्या हो गया, x का तो वन हो जाएगा तो मिलेगा हमें केवल टू एच वाई। तीसरा टर्म है बी वाई स्क्वायर, तो ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा, तो हमें del z upon del x मिल गया two a x upon two h y. अब इसी को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई, ठीक है। तो ये वाला टर्म क्या होगा, यहाँ पर कांस्टेंट हो गया, ठीक, और y की वैल्यू वन हो जाएगी, यहाँ पर आ जाएगा टू एच, तो इसका आंसर आ गया टू एच। इसी तरह से अब हमें निकालना है दूसरा टर्म, ठीक है, इक्वेशन वही है। अब हमने पहले इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो ये टर्म ज़ीरो हो गया, ठीक है, सॉरी y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो ये टर्म ज़ीरो हो गया, और यहाँ से हमें मिल जाएगा टू एच एक्स और यहाँ से मिल जाएगा टू बी वाई। अब हम इसको, इस इक्वेशन को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये टर्म ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि इसमें x नहीं है, तो ये पूरा टर्म कांस्टेंट हो गया, और यहाँ पर हमें मिल जाएगा h, केवल टू एच, ठीक है, x equal to one हो जाएगा, x का डिफ्रेंशिएशन वन हो गया, तो इसकी वैल्यू भी आ गई टू एच, ठीक है। तो आपने देखा इस तरह से हमने Partial Differentiation के कुछ एग्जाम्पल सॉल्व किए जो बहुत ही आसान है। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you very much.